दिनों आदमखोर जानवरों का आतंक पसरा हुआ है। बहराइच में पिछले पंद्रह दिन के अंदर आदमखोर भेड़ियों ने पांच लोगों को मार डाला। भेड़िए लोगों पर लगातार हमला कर रहे हैं। भेड़ियों को पकड़ने के लिए वन विभाग की टीम दिन रात रेस्क्यू ऑपरेशन चला रही है। जगह जगह पिंजरे लगाए गए हैं। अब तक चार भेड़ियों को पकड़ भी लिया गया है, लेकिन दो अब भी फरार है, उनकी तलाश चल रही है। लेकिन इतनी निगरानी के बावजूद पिछले दो दिनों में भेड़िए कई लोगों पर हमले कर चुके हैं। बहराइच के बाद सीतापुर में भी आदमखोर भेड़ियों का आतंक देखने को मिल रहा है, जहां बीती रात भेड़िए ने एक बच्ची पर हमला कर दिया। बच्ची को बचाने के लिए उसकी मां भेड़िए से भिड़ गई। उधर लखीमपुर में आदमखोर बाघ का टेरर है, जिसने एक महीने के अंदर कई लोगों को मार डाला है। बाघ की लोकेशन ट्रेस की जा रही है। बाघ बीती रात एक कैमरे में नजर भी आया है। बाघ को पकड़ने के लिए कई पिंजरे भी लगाए गए हैं, लेकिन फिलहाल बाघ की तलाश जारी है। वहीं रामपुर में पिछले दो दिनों के अंदर दो तेंदुए वन विभाग के पिंजरे में बंद हुए हैं। आज स्वार तहसील के मसवारी में तेंदुआ पकड़ा गया, जबकि रविवार को जौहर यूनिवर्सिटी के पास एक पिंजरे में तेंदुआ कैद हुआ था। बहराइच, लखीमपुर, सीतापुर की अलग अलग जगहों की ये तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं। रामपुर की तस्वीर दिखा रहे हैं। कहीं पर बाघ का टेरर है तो कहीं भेड़ियों का आतंक है और कहीं तेंदुए की वजह से लोग डरे सहमे हैं। तो ये चार तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, चार अलग अलग जगहों की ये तस्वीरें, अलग अलग जिलों की तस्वीर है। कहीं पर बाघ का आतंक है तो कहीं आदमखोर भेड़िया वो दहशत का पर्याय बना हुआ है। अब तक आदमखोर भेड़िए ने कई लोगों की जान ले ली है बीते पंद्रह दिनों में एक के बाद एक हमले, और वो भी तब जब वन विभाग की टीम लगातार एक्टिव है, गश्त कर रही है, पुलिस भी गश्त कर रही है पूरे इलाके में, इन पैंतीस गांव में। उसके बीच आदमखोर भेड़िए ने फिर से अटैक किया, एक बच्चे की जान ले ली, एक बुजुर्ग महिला को जख्मी कर दिया। तो ये स्थिति बहुत ही डरावनी बनी हुई है।
भेड़िए का आतंक अभी भी जारी है और ऐसे में अधिकारियों की पेट्रोलिंग भी जारी है। आप देख सकते हैं कि ये इंटीरियर गांव इंदुपुरवा में होते हुए अधिकारी कैसे इसमें पेट्रोलिंग कर रहे हैं, क्योंकि जिस प्रकार से बच्चे पर हमला किया और लगातार कई दिनों से अधिकारियों के लिए ये परेशानी का सबब बनता जाता है और खासकर ग्रामीणों के लिए, क्योंकि इंदुपुरवा में जिस प्रकार से लोग परेशान हैं, ग्रामीणों की अगर बात की जाए तो ग्रामीण किस तरह यहाँ खड़े हैं, हम इनसे बात करना चाहेंगे। बाबूजी, क्या भेड़िए का भी डर बना हुआ है कि नहीं? भेड़िए का डर बना है तो रात में आप लोग ड्यूटीज कर रहे हैं कि नहीं, ड्यूटियां दे रहे हैं कि नहीं यहाँ
हाँ बना हाँ बना हुआ है।
पूरी रात यहाँ पे रहते
पूरी रात।
है?
हैं सब लोग, पूरा पूरा गाँव मतलब जितने लोग हैं सब लोग यहीं पे गन्ना मतलब ये जब रोड वोड है सारा सब ऐसे ही अपना ड्यूटी करते हैं, लाठी वाठी लेके।
हाँ, लाठी वाठी लेके।
हाँ सब।
तो सर ये बताइए, आप लोग क्या ड्यूटी लगाएंगे कि सुबह कितने रहेंगे, रात में कितने रहेंगे?
नहीं, रात में हम लोग जो मतलब गांव के लोग हैं रात में रहते हैं यहाँ पे, मतलब ड्यूटी करते हैं कि कोई मतलब आदमी नुकसान ना हो पाए या कोई गलत ना हो पाए, तो इसलिए हम लोग ऐसे करते हैं और कोई दिक्कत नहीं।
हम्म।
तो आप देख सकते हैं कि ये ग्रामीण है, युवा हैं जिन्होंने अपनी ड्यूटीज लगा के रखी है। ऐसे में देखिए ठीक सामने अगर गाड़ी देखी जा सकी है तो वन विभाग के अधिकारियों की ये गाड़ी है, जो रेस्क्यू टीम लगी है उसने अपनी गाड़ियां स्लोप्स में लगा के रखी है और टीम यहाँ विजिलेंट है और ऐसे में टीम के सदस्य नजर बनाए हुए हैं, क्योंकि जिस प्रकार से भोर में बच्ची पर हमला करना, बुजुर्ग पर हमला होना और एक साथ कई जगह भेड़िए का देखा जाना, इस बात का अधिकारियों का मानना है कि एक से अधिक या दो से अधिक भी भेड़िए हो सकते हैं और ऐसे में ग्रामीण भी पुलिस के साथ कंधे से कंधा मिला के खड़े हैं। विजनलिस्ट गोपी गिरी के साथ अमित गंजू, हिंदूपुरवा, बहराइच।
और बीती रात की बात की जाए तो भेड़ियों ने बहराइच और सीतापुर में तीन जगहों पर हमले किए, जिनमें तीन साल की एक मासूम को भेड़ियों ने मार डाला। वहीं एक बुजुर्ग महिला बुरी तरह से जख्मी हो गई है, जबकि तीसरे हमले में एक लड़का घायल हुआ है। तो तीन अलग अलग जगहों पर भेड़ियों ने अटैक किया है। एक मासूम बच्ची की जान ले ली है भेड़ियों ने। तीन साल की ये बच्ची जिसकी मौत हो गई भेड़ियों के अटैक में, और वहीं एक बुजुर्ग महिला जो घायल हो गई उन्हें अस्पताल ले जाया गया। सीतापुर में एक लड़के को जख्मी कर दिया भेड़ियों ने। तो सीतापुर की ये तस्वीर जहां पर एक लड़की भी जख्मी दिख रही है। कई लोगों पर भेड़ियों ने हमला किया है, जिसमें एक लड़का जिसके हाथ में जख्म है, तो वहीं यहाँ एक लड़की को भी आप देख रहे हैं, उसके भी बाजुओं पर जख्म के निशान आप देख सकते हैं। भेड़ियों का टेरर फिलहाल खत्म होता नहीं दिख रहा है। चार तस्वीरें आपके सामने हैं। बाइक से भेड़ियों का पीछा करते लोग दिख रहे हैं, रात रात भर पहरा दे रहे हैं। डंडों और राइफल्स के सहारे पहरेदारी गांव वाले भी कर रहे हैं। एक तरफ वन विभाग की टीम है तो दूसरी तरफ पुलिस की बटालियन है, तीसरी तरफ स्थानीय ग्रामीण हैं जो कि पहरेदारी में जुटे हैं। रात को भेड़िया आया। बीती रात तमाम पहरेदारियों के बीच ही बीच बीती रात भेड़ियों ने चकमा देते हुए लोगों पर हमला किया है। बहराइच के कुलैला गांव से राजीव सिंह हमारे सहयोगी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं और बहराइच के हिंदूपुरवा गांव से अमित गंजू इस वक्त हैं, सीतापुर से संदीप मिश्रा और लखीमपुर खीरी से मनोज शर्मा हमारे सहयोगी अलग अलग जिलों में मौजूद हैं, जो वहां पर रेस्क्यू ऑपरेशन के बारे में जानकारी देंगे और वन विभाग की टीम क्या कह रही है, क्यों? क्योंकि भेड़ियों का लोकेशन बार बार बदल रहा है और ऐसे में ये और ज्यादा कितना चुनौतीपूर्ण हो चुका है ये रेस्क्यू ऑपरेशन, इसके बारे में जानकारी लेते हैं। सबसे पहले राजीव आपके पास आती हूँ, कुलैला गांव में है आप, वहां कितना आतंक है भेड़ियों का, अब तक कितनी बार अटैक भेड़ियों ने वहां किया है या फिर देखा गया है, और इस वक्त वन विभाग की टीम क्या कह रही है, क्या आसपास ही है?
और देखिए, वन विभाग की लाखों कोशिशों के बावजूद बहराइच में लगातार आदमखोर भेड़िए के हमले लगातार जारी हैं, जिसके चलते आज 24 घंटे में, बीते 24 घंटे में तीन जगह पर अटैक किया गया था, जिसमें एक बच्ची की मौत हुई है, दो महिलाएं गंभीर रूप से घायल हुए हैं। जिसके बाद मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने भी नाराजगी जताई थी और सभी अधिकारियों को निर्देश दिया था कि वो मौके पर जाएं और वहां पर तब तक गश्त करें, तब तक कैंप करें जब तक ये आदमखोर भेड़िए पकड़े ना जाएं। जिसके चलते आप देख सकते हैं कि इस वक्त जो वन विभाग के आला अधिकारी हैं वो इस वक्त सिसैया चूड़ामणि, जो कि इन आदमखोर भेड़ियों का एपिक सेंटर माना जाता है, जहां पर अब तक सारे जो भेड़िए हैं उनको पकड़ा गया है, उनका ये केंद्र बताया जाता है, वहीं पर ये पहुंच रहे हैं। कुछ ही देर में ये जो ड्रोन कैमरे हैं, थर्मल कैमरे हैं, उनको उड़ाएंगे और कोशिश करेंगे कि पता लगाया जाए कि आखिर ये आदमखोर भेड़िए कहाँ हैं, क्योंकि जो तीन घंटे पहले इनकी लोकेशन मिली थी वो उस इलाके में थी, हिंदूपुरवा इलाके में, लेकिन अब वहां ड्रोन कैमरों में वो ट्रैक नहीं हुए हैं, जिसके चलते अब वन विभाग की टीम को अंदेशा है कि ये वापस अपने एपिक सेंटर पर आए हैं, जहां पर ये बीते कई महीनों से रह रहे थे और यहीं पर देर रात वापस आते हैं, हमला जरूर करते हैं 10-15 किलोमीटर के रेडियस में, लेकिन 24 घंटे में ये अपनी मूल जगह पर जरूर वापस आते हैं। इसी उम्मीद के साथ एक बार फिर वन विभाग के आला अधिकारियों
ठीक है, इसी उम्मीद के साथ वन विभाग की टीम यहां पहुंची है, आला अधिकारी भी कैंप करने पहुंचे हैं। बहराइच के ही हिंदू पुरवा से अमित गंजू इस वक्त हमारे साथ जुड़ गए हैं। अमित, वहां के बारे में बताइए, इस गांव के लोग क्या कह रहे हैं, वो कब से दहशत में थे और अब जब वन विभाग की टीम एक्टिव हुई है, क्या भेड़ियों की सही संख्या का अंदाजा अभी तक लगाया जा सका है या उसमें भी कहीं कोई गड़बड़ी दिख रही है?
देखिए मेनका जी, मैं आपको बताना चाहूंगा, पहले तो मैंने कैमरामैन गोपी से कहूंगा यहाँ का दृश्य दिखाइए। ग्रामीण दहशत में है इस वक्त। हिंदूपुरवा की बात करें या मैसी क्षेत्र की बात करें, ये सारे ग्रामीण अब इन्होंने अपनी ड्यूटी वाइज लगा के रखा है कि गांव के मोड़ पे मुड़े, मुडेर पर कौन रहेगा। और थोड़ा हम कैमरामैन से कहेंगे थोड़ा पीछे की तरफ आने के लिए। देखिए यही वो जगह है जहां से, जैसे मेरे सहयोगी बता रहे थे, यहाँ ड्रोन कैमरा लगाया गया था और यही पूरा वो एरिया है जहाँ फेंसिंग की, मैं फेंसिंग के इस तरफ का एक दृश्य दिखाना चाहूंगा। मैंने कैमरा जगह थोड़ा क्लोज और करें, यही जगह है जहां पंजे के निशान या पानी पीने की वजह से आया था और यहाँ से हो गया, क्योंकि ग्रामीण उस तरफ जाने का प्रयास जरूर किया लेकिन नहीं। और ऐसे में आप देखिए सब यहाँ लोग मौजूद हैं, यहाँ खड़े हैं, इनसे हम जानना चाहते हैं कि सर आप लोग सुबह से आज देख रहे हैं, सेक्टर वाइज ड्यूटी लगाए हैं, कितना डर, कितनी दहशत समझ रहे हैं?
जी बहुत ज़्यादा जी दहशत है।
हाँ सर।
और आज सुबह जो है मतलब आज के तीन चार दिन पहले जो है अटैक किया था, मतलब ये दिखाई पड़ा तो उस- उन्होंने वन विभाग वालों ने कहा कि जो है क्या कहते हैं वीडियो उसका भेजिए तब हम आएंगे।
वीडियो भेजिए। सर आप बताइए, सर आप भी तब से मैं देख रहा हूँ ड्रोन जब चल रहा तब भी आप कुछ मॉनिटर कर रहे थे, वो आपसे जानकारी ले रहे थे, क्या जानकारी ले रहे थे सर आपसे?
जी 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 ड्रोन कैमरा से वन विभाग की टीम आती है, देखते हैं, मतलब जो है तलाश करते हैं और कहते हैं कि यहाँ दिखाई नहीं पड़ा, वहाँ दिखाई नहीं पड़ा। कई जगह ड्रोन कैमरे से देखा गया है। और हमारे क्षेत्र के जो लड़के हैं, जो बच्चे विद्यालय जाते हैं, वो विद्यालय जाने में बहुत डरते हैं।
विद्यालय सर क्या क्या लग रहा है सर, आप लोग सब यहाँ मुस्तैद खड़े हैं, देखिए उन्होंने डंडे लड़कों लिए। आप आगे आइए सर, आप लोग क्या किस क्या क्या देख रहे हैं? अभी थोड़ी देर पहले मैंने आपसे बात किया, बताएं पहले सर।
मैं अभी जब पहुंचा तो यहाँ जो एडमिनिस्ट्रेशन के और फॉरेस्ट के लोग थे वो ड्रोन उड़ा रहे थे, तो हमने उनसे जानना चाहा कि कोई इंडिकेशंस हैं इसके इस तरीके से यहाँ पर क्या, तो उन्होंने देखा तो बताया कि ये स्मॉल एनिमल है।
हाँ हाँ,
तो जानना चाहा, वैसे तो लोगों के अंदर दहशत का तो माहौल बना ही है। हमारे यहाँ घटनाओं, घटनाएं हो गई थी, उससे पहले जो है माननीय विधायक जी ने संयुक्त जब से बैठक लिया है तब से प्रशासन बहुत सक्रिय हुआ और सक्रिय हुआ और एक्सटेंशन कर रहा है।
सक्रिय हुआ है सर। आप आगे आइए, क्या कहेंगे सर, आप बताइए।
भेड़िए का इतना दहशत हो गया है कि सारे बच्चे स्कूल जाने से भी डर रहे हैं, सबका
बिल्कुल, तो यही
सर आप लोगों ने यहाँ पे ड्यूटी
पढ़ाई का हत्या हो रहा था।
30 से 35 गांवों की स्थिति यही है।
पांच पांच करके लगाई, क्या ड्यूटीज कैसे लगा रहे?
घर से बाहर निकलने से लोग डर रहे हैं, दिन में भी झुंड बनाकर निकल रहे हैं।
हम लोग पाँच पाँच और दस दस।
बच्चों के लिए सबसे ज्यादा डर की स्थिति बन गई है। स्कूल जाना भी बहुत ज्यादा डरावना हो गया है और दहशत में ये सभी लोग। सीतापुर का रुख कर लेते हैं। सीतापुर में परेशानी वहां पर भी है, आतंक वहां पर भी है। सीतापुर के कई ग्रामीण इलाकों में आतंक का पर्याय बन चुके भेड़िए ने अब शहर की ओर रुख कर दिया है। रविवार रात घरगांव इलाके के परसेहरा शरीफपुर गांव में भेड़िए ने एक बच्चे पर अटैक किया। बच्चा अपनी मां के साथ सो रहा था। भेड़िए के हमले के बाद मां अपने बच्चे को बचाने के लिए भेड़िए से भिड़ गई। संघर्ष में मां भी जख्मी हो गई तो शोर मचाने पर भेड़िया वहां से भाग निकला। यहां पर भी आप देख रहे हैं भेड़िए के नाखूनों के निशान दीवारों पर भी दिख रहे हैं। भेड़िए ने यहां एक बच्चे को शिकार बनाने की कोशिश की थी, मां भेड़िए से भिड़ गई। यह सीतापुर की स्थिति है। सीतापुर
मकान मकान तो हमारी बकरी बंधी रहा है, ऊपर हम लोग खाना खा रहे हैं, वो बच्चा कहीं हमारे पकड़ ली। बाद में कुत्ता दौड़ा, हम लोग दौड़े तो हमका खाली वह कुत्ता के रे की लड़ाई होती रही। हमारा लड़का मारत रहा लुटियन और हम लोग वही पर खूब खड़े रहन, देखते रहन, पिटते ही रहन उनका और छोड़ी सर नहीं तो दोबारा फिर आवा है साढ़े नौ बजे, दो ही आए हैं तब।
तो देखा आपने, लखीमपुर खीरी में आदमखोर बाघ की तलाश जारी है। सीतापुर में भेड़िया, बहराइच में भेड़िए का आतंक, लखीमपुर खीरी में आदमखोर बाघ की तलाश अब भी वन विभाग की टीम कर रही है। कई जगहों पर ट्रैप कैमरे लगवाए गए हैं जिसमें एक बाघ की तस्वीर रिकॉर्ड हुई है। वन विभाग के अधिकारियों की माने तो बाघ की लोकेशन ट्रेस हो चुकी है, जल्द ही बाघ को पकड़ भी लिया जाएगा, पिंजरे में कैद कर लिया जाएगा, ये दावे किए जा रहे हैं। लेकिन स्थानीय लोग डरे हुए हैं। उनका कहना है कि वन विभाग की टीम दावे जरूर कर रही है, लेकिन फिलहाल अभी बाघ पिंजरे से बाहर ही है और जब तक बाघ बाहर है तब तक डर दहशत खत्म नहीं हो जाती है। तो लखीमपुर खीरी
पास से तो गुजरा है लेकिन पिंजरे की तरफ गया नहीं है। तो हम लोगों के आज फिर से वही स्ट्रैटेजी है कि ड्रोन से और एक बार निगरानी करेंगे ताकि वो उस एरिया से बहुत ज़्यादा की तरफ कोई बहुत ज़्यादा जो है कोई मूव ना करें और उसको उसी एरिया में रखा जाए और थोड़ा बहुत हम पिंजरे के पोजीशन ये सब चेंज करेंगे ताकि जो है टाइगर पकड़ में आ सके।
हमारे तमाम सहयोगी अलग अलग जिलों से अलग अलग लोकेशन से हमारे साथ मौजूद हैं। संदीप का रुख कर लेते हैं, संदीप से जान लेते हैं कि वहां की स्थिति क्या है। संदीप, सीतापुर में भी आतंक है, बाघ का आतंक, यहां पर लोग परेशान हैं, भेड़िए का भी आतंक कई इलाकों में। वहां पर वन विभाग की टीम क्या कह रही है, रेस्क्यू में क्या दिक्कत आ रही है?
जी बिल्कुल, देखिए रेस्क्यू अगर वन विभाग की अगर हम बात करें तो वन विभाग शुरू से लेकर अब तक का जो है बता रहा है कि जिस प्रकार से भेड़िए का आतंक है यहाँ पर, वो भेड़िए के होने की बात से नकार रहा है। उसका कहना है सियार है, लेकिन जिस तरह से यहाँ पर अभी जो हर गाँव में जिस तरह से भेड़िए ने एक मासूम बच्चे को जो अपनी माँ के साथ लेटा हुआ था उसके ऊपर जो उसने हमला किया था, उस माँ का जो दावा है वो बिल्कुल साफ तौर पर उसका दावा है कि जो उसके बच्चे पर जो हमला किया था वो भेड़िए ने किया था, क्योंकि माँ का बिल्कुल साफ तौर पर दावा है कि भेड़िया अगर सियार होता तो वो लोगों के आदमियों के हकारने पर वो भाग जाता, लेकिन यहाँ पर वो भेड़िया बराबर डटा रहा और उसकी उससे संघर्ष करता रहा। यहाँ तक कि लोगों ने, ग्रामीणों ने उसके ऊपर डंडे से जब वार किया उसके बावजूद भी जो भेड़िया था वो संघर्ष करने के लिए तैयार था। इसी दौरान जब वो भेड़िया वहां से भागता है तो रास्ते में जो एक शख्स मिल जाता है तो उसके ऊपर भी भेड़िया हमला कर देता है। जैसा कि माना जाता है कि भेड़िया जब जब एक जगह जाता है तो दूसरी जगह पर दोबारा वो पुनः जाता है। ऐसा ही अभी आपने सुना होगा, रामश्री को सुना होगा जो।
जी ने अटैक किया है, लेकिन लोगों का कहना है कि यही हाल दूसरी जगहों पर भी था। वन विभाग की टीम शुरू में मानने को तैयार नहीं थी कि वो भेड़िए हैं, भेड़िए हैं तो आदमखोर भेड़िए हैं। जब तक वन विभाग की टीम इस बात को समझती है तब तक भेड़िए बहुत ज्यादा खतरनाक हो चुके हैं। और लखीमपुर की बात कर लेते हैं, लखीमपुर में बाघ का आतंक है। मनोज हमारे सहयोगी लखीमपुर खीरी से हमारे साथ मौजूद है। मनोज, यहाँ पर अक्सर ही जंगली जानवरों की आमद होती है, पास में ही जंगल है और सटा हुआ इलाका है, इसकी वजह से अमूमन यहाँ पर जंगली जानवरों का खतरा रहता है, लेकिन इस बाघ को लेकर बहुत ज्यादा खतरा है। क्या कह रहे हैं गांव वाले, कब से ये बार बार अटैक कर रहा है, वन विभाग की टीम अब कितनी एक्टिव है?
बिल्कुल, लखीमपुर खीरी की अगर बात करते हैं, ये टाइगर हैदराबाद थाना क्षेत्र के आसपास गांवों में निकला हुआ है। वहां पे लगभग सात से आठ गांव ऐसे हैं जहां इस टाइगर की दहशत बनी हुई है। लगातार टाइगर ने जब से अटैक एक युवक पकड़ के मौत के घाट उतार दिया था, उसके बाद से वन विभाग एक्टिव भी है। लगातार चार पिंजरे और चौबीस कैमरे और चार ड्रोन लगाकर उसकी मॉनिटरिंग की जा रही, ट्रेस किया जा रहा था और उसके बाद उसको उसको वॉच भी किया जा रहा था।
हम्म
जो बाघ ये है लगातार पिंजरों के आसपास आता है। आज सुबह भी पांच बजे के आसपास पिंजरे के पास बा, बाघ आया था, जिसका फुटेज भी सामने हुआ आया था।
हम्म
उस फुटेज देखा गया था कि उसने जो पिंजरा है उसका मुआयना किया था। मुआयना करने के बाद टाइगर उसके चारों तरफ घूमा है और फिर वापस चला गया है। टाइगर की लगा मौजूदगी से लोगों में दहशत का माहौल है और लेकिन।
वाकई बार बार ये चकमा दे रहा है। धन्यवाद मनोज, और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। इस वक्त मौजूदा जो भी रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है उसके बारे में विस्तार से जानकारी देने के लिए। लोगों का, गांव वालों का यही कहना है कि शुरू में वन विभाग सुनता नहीं है, जब शुरू में शिकायत की जाती है वो तत्परता वन विभाग की ओर से शुरू में नहीं दिखाई जाती, जिसकी वजह से खतरा बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। पहले नकारने की कोशिश होती है। फिलहाल सीएम योगी आदित्यनाथ ने भी कड़ा रुख अपनाया है। जो आतंक बना हुआ है, भेड़िए का आतंक, बाघों का आतंक और तेंदुओं का आतंक, उसे लेकर और सीएम योगी आदित्यनाथ की नाराजगी के बाद तमाम आला अधिकारी भी मौके पर अब कैंप कर रहे हैं, वन विभाग की टीम के साथ गश्त भी दे रहे हैं। रुकेंगे यहाँ छोटे से ब्रेक के लिए, खबरें ब्रेक के बाद भी जारी हैं।
आप देख रहे हैं News18 उत्तर प्रदेश उत्तराखंड।